है वेल्कुम बाग तो माई यूटूब चैनल सुगारी जैसे कि आप देख रहे हो मैं होटल में हूँ और होटल का जिम है उसका यूज कर रही हूँ आज को वकाउट मेरा होटल के जो हमारा जिम है उसमें और मैं आपको दिखाती हूँ कि यहां कितना अच्छा जिम बना रह यह अपना ट्रेड्मिल किया था बटा भी और करना है तो अपना स्पिन बाइक कर रही हूँ उसके बद मेरा क्रॉस्टोनर भी रहता है थोड़ा बहुत मॉस्ल्स भी बहुत हैं से किया नहीं तो कि मेंट आप देखे रहें हैं किते खुबसूरत हैं आकर अच्छा है और ब संबल्स भी है यहाँ पर आप देख सकते हैं आइधिंग यहाँ पर मेक्सिम्म 15 kg कि रहें हैं तो क्याइस जस्त मेरा च्रेड्मिल अभी चालूने और थाटी मिनट्स में को होने वालने हैं और सिर्फ 20 सेकंड्स लेफ्ट है थाटी मिनट्स कंप्लेट जाएगा जैसे कि मै तो आप देख सकते हैं मैं अच्छी स्पीड पे अपना ट्रेड्मिल कंप्लीट के और तो ट्रेड्मिल के बाद जैसे कि मैं आपको बता रही थी मैं ट्विस्टिंग करना प्रफर करती हूं मुझे पसंद भी है मैं सज्च्ट भी देती हूं कि आप काडियों के एक्दम ब तो आपके साइट्स फैट है वो भी बहुत अच्छे से रिड्यूस रजाएगा तो वही मैं ढूंड रही हूँ ट्विस्टिंग के लिए पूरे जिम में भी कोही नहीं है मैं अके लिए हूँ इसलिए मुझे अपना शूट करना पड़ रहा है और मैं देखनी हूँ देखो अब आप सोचेंगे ट्विस्ट डंबल से कैसे करें इससे भी कर सकते है रोड से लेकिन यह थोड़ी हैवी हो जाएगी फिर मिल के अगोर्डिंग तो काफी हैवी हो जाएगी बट लेकिन तो मैं आपको दिखा दूँगे कि हम हाँ एक और चीज प्लेट से भी हम ट्विस् अगर आपके पास ट्विस्टिंग के लिए कुछ नहीं है और काडियो के तुरंट बात जैसे मैंने बता है ट्विस्टिंग करना बहुत जरूरी है हमारी साइट फेट के लिए तो सबसे पहले इसमें 7.5 या फिर 5 kg मैं सर्च करना चाहूंगी मुझे यहां पर दिखाई न फाइव भी रहता है लेकिन में को तो यहां पर नहीं दिखाई दे रहा फाइव केची का अब 8 kg का देखते हैं थोड़ असा है विए ट्विस्टिंग के लोडिंग हो भी चाहेगा 3 kg फोड़ा इसमें 3 kg का विकोज मुझे यह ही सही लग रहा है और 3 kg का रपन और मैं आपक सब्सक्राइब के बाद इतना डिस्टेंस जितना आपको शोल्डर में असके अगोर्डिंग रखने के बाद आपने क्या करना है मैं आपको दिखा देते हैं हाथ में अपना डंबल अपने पास रखना है और अभी चैसे कि मुझे थोड़ इसी प्यास भी लगी है थोड़ अब इसी मेरे पो काड़ इवर के हलका सा वीक्नेस भी लगी तो मैं अपने अप्स्रोड नुट्रिशन का बीसी डबल अलकानी टैन पसंद करूंगी इसमें मैंने अलकानी टैन में ग्रीन अपल और बीसी डबल में मेरा मैंगो फिलेवर तो दोनों मिक्स होगे तो थोड़ा सा बोड़ अच्छा लग रहा है तो जैसे डिस्टेंस मैंने बताया था आसे शॉल्डर इतना डिस्टेंस अपना है नंबल को ऐसे पकड़ आपने तो बाइसे ठीक है इसको 23456789 आपको ट्राइगा गना फेस आपको बल्कु फ्रेंट रखना आपना ऐसे मूँ अपने फेस को ब्रतार कर लो नहीं आपको फेस फ्रेंट रखना है इसको मूव बरना है तो गाइज अब मुझे मिलिए हैं 5 kg के प्लेट और मैं इसे ट्विस्टिंग बताती हूं कैसे ट्विस्टिंग होगी वही सेम डिस्टेंस एकना है इसमें इसमें क्या होता है आपको नो होड़ करने के लिए बड़ आची ग्रिप मिल जाती है वाँ टेकनिक सीम देगी बस आ तो फ्रेंट्स मैंने डंबल डंबल और ब्लेट जोन से ट्विस्टिंग बता दिया मैंने कर लिये और मैं इसके 3-3 सेट अभी कंपलीट करती हूं वह मैं वीडियो में ने दिखांगे नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसके बाद मैं दिखांगी कि हम कौन सी मशीन करेंगे अभी मेरा काड़ी चल दे हैं मैं काड़ी में बताऊंगी आप इसके बाद ख्यार करेंगे सु मैंने फिनिश की अपने ट्विस्टिंग और अप टर्न है मेरी क्लॉस्टेंड लगी सबसे बड़िया कॉंबो सबसे अच्छे रिजल्ट के लिए 30 मिनिट्स आपका मिनिमम 30 मिनिट्स मैक्सिम आप कर सकते हैं मिनिमम 30 मिनिट्स आपका ट्रेड मिल रहेगा उसके बाद अगरब करना चाहते यधि कर सकते बीच में ठीकियाओ से या फिर बाद से अपना ौकाण कर सकते रहे हैं और करना होता हैं बेसिकली मैं क्या करती हूं कि जो ट्रेड्मिल है ड्रेड्मिल के तुरंद बाद मैं स्ट्टिंग करती हूं जो हमारे मशीन होती हो तुरंद बाद जो मैं करती हूं क्रॉस्टेन के बाद जोगे ट्विस्टिंग रहेगी वो मेरा स्टिक से रहेगी तो फ्रेंज मैंने डंबल डंबल और प्लेट जोनों से ट्विस्टिंग बता दिया मैंने कर लिये और मैं इसके 3-3 सेट अभी कंपलीट करती हूँ वो मैं वीडियो में ने दिखाऊंगे नह कौन सी मशीन करेंगे अब मेरा काड़ी चलने में काड़ी में बताऊंगी आप इसके बाद ख्यार करेंगे